Hello guys, welcome to vision online study. I am Yuvraj Malik and you are watching my new video which is the second part of continents यानी महाद्वीप, जो कि महाद्वीप का दूसरा पार्ट है। पहले महाद्वीप में मैंने आपको एशिया और यूरोप के बारे में बताया, जिसने वो वीडियो नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन में नहीं मिलता तो प्लेलिस्ट में जाकर आप वो वीडियोस देख सकते हो फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड्स, तो शुरू करते हैं अपने दूसरे पार्ट को, जो कि है उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका। ये भी बहुत मेन है, इसमें कुछ मेन मेन पॉइंट हैं और इस पॉइंट्स को अगर आप लर्न कर लेते तो डेफिनेटली आपके दो क्वेश्चन सही हो जाएंगे। तो पाँच मिनट की वीडियो में आप पा सकते हो दो नंबर। जो शुरू करते हैं, और इस महाद्वीप को हम, हम बात कर रहे हैं उत्तरी अमेरिका की। याद रखना, अमेरिका जो है उसके दो पार्ट हैं, ऊपर वाले पार्ट को उत्तरी अमेरिका कहते हैं और नीचे वाले पार्ट को दक्षिणी अमेरिका कहते हैं। ये स्क्रीन पर आपको दिख गए होंगे दोनों पार्ट, ऊपर वाले पार्ट और नीचे वाले पार्ट, तीनों दोनों सॉरी ये तो दोनों हैं, दो को बीच में से कट कर दो और इसके ऊपर वाले पार्ट को उत्तरी अमेरिका और नीचे वाले पार्ट को दक्षिण अमेरिका कहते हैं। और ये बात मैं आपको बता दूं कि इन दोनों की स्थिति ही त्रिभुजाकार है। कैसी है? त्रिभुज आकार। त्रिभुज मतलब जिसकी तीन साइड होती है, हम बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, वो तीन प्रकार के होते हैं। कौन कौन से प्रकार के होते हैं? वो होते हैं समबाहु, विषमबाहु और समद्विबाहु। तो ये त्रिभुज है, तो उत्तरी अमेरिका भी है त्रिभुज है, याद रखेंगे हम। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो फ्रेंड्स, हम क्या बात कर रहे थे? हम बात कर रहे थे कि इस महाद्वीप की खोज, जो कि नेक्स्ट पॉइंट है, इस महाद्वीप की खोज किसने की है? अमेरिगो वेस्पुची ने की है। हम याद रखेंगे, वैसे तो बहुत अजीब सा नाम है सीरियसली, लेकिन आपको याद करना पड़ेगा क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और अमेरिगो से बना है अमेरिका। सो, एक बात और बता दूं मैं, इस महाद्वीप को हम नई दुनिया के नाम से जानते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ के जो घास के मैदान हैं उसको प्रेसी कहते हैं, प्रेसी कहते हैं, ध्यान रखेंगे। है सबसे बड़ा देश जनसंख्या की दृष्टि से हम याद कर रखेंगे, पॉपुलेशन। पॉपुलेशन से जो सबसे बड़ा उसका देश है वो है यूएसए, मतलब संयुक्त राज्य अमेरिका, तथा दूसरा सबसे बड़ा देश है मैक्सिको सिटी और तीसरा कनाडा। हम याद रखेंगे जनसंख्या की दृष्टि से, मतलब सबसे ज़्यादा लोग रहते हैं अमेरिका यानी संयुक्त राज्य अमेरिका में, उसके बाद नंबर टू पर रहते हैं मैक्सिको सिटी और नंबर थ्री पर रहते हैं कनाडा में। तो नेक्स्ट बात करते हैं उत्तरी अमेरिका के सबसे उच्चतम पर्वत की, जो जिसका नाम है माउंट मैकिनले। ये लगभग 6000 के आसपास मीटर का है और ये अलास्का में पड़ता है। ठीक है फ्रेंड्स, और मूल निवासी जो उत्तरी अमेरिका के मूल निवासी हैं उसमें मेन है रेड इंडियन, एस्किमो व इनुइट। ये तीन मूल निवासी हैं जो पूछे जाते हैं कि एस्किमो कहाँ हैं, तो एस्किमो उत्तरी अमेरिका में है। और जो घर बनाते हैं इनके घर को हम इग्लू कहते हैं, हमने बहुत ही पहले बहुत ही बार ये पढ़ा हुआ है। और ये शिकार करने के लिए रेनडियर कुत्तों का प्रयोग करते हैं, जिसमें छः सात कुत्ते एक बग्घी को खींचते हुए बर्फ में चलते रहते हैं। मज़ा बढ़ाता होगा यार, लेकिन वहाँ जाना बहुत मुश्किल है भाई, जाना भी मत सोच के भी। सो शुरू करते हैं आगे नेक्स्ट पॉइंट को, और जो उनके हथियार होते हैं उन्हें हारपून कहते हैं। ये क्वेश्चन एक बार मेरे बीटीसी के एग्जाम में भी आ गया था, हारपून इसे कहते हैं जो एस्किमो यूज करते हैं इसका। ठीक है फ्रेंड्स, तो जो उत्तरी अमेरिका में जितने भी चक्रवात आते हैं उसमें जो मेन है वो है हैरिकेन, टोर्नेडो। ये तो हमें पता ही है, जो हैरिकेन और टोर्नाडो है इससे बहुत ज़्यादा बर्बादी करते हैं, ध्यान रखनी है हमें बात। जलधारा कौन कौन सी है यहाँ पर? जलधारा है लैब्राडोर की ठंडी जलधारा और गल्फ स्ट्रीम की गर्म जलधारा, दोनों ही इसके पास से निकलती हैं, ध्यान रखेंगे हम। मक्का और तंबाकू में यूएसए का प्रमुख मतलब फर्स्ट स्थान है, फर्स्ट है किसमें? मक्का और तंबाकू में। बहुत ही बढ़िया लेवल का तंबाकू यहाँ बनाया जाता है। मैक्सिको, मैक्सिको सिटी चांदी उत्पादन में नंबर वन है। चांदी उत्पादन में नंबर वन कौन है? मैक्सिको सिटी, उत्तरी अमेरिका में। और कनाडा में सबसे लंबी तटरेखा कनाडा में मिलती है। सबसे लंबी तटरेखा, समुद्री तटरेखा जो सबसे लंबी है वो किस देश की है? कनाडा देश की है। ठीक है, और अखबारी कागज कनाडा में सबसे ज़्यादा मिलता है, सबसे अच्छे टाइप का बनाया जाता है और सबसे ज़्यादा बनाया जाता है। अखबारी कागज कनाडा में सबसे ज़्यादा मिलता है, याद रखना, ये क्वेश्चन आएगा और अगर तुमने गलत कर दिया ना फिर देखना तुम। तो फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे अखबारी कागज के बारे में बहुत बार क्वेश्चन आया गया है। सबसे लंबी समुद्र तटरेखा कनाडा की है, ये भी हम याद रखें। ओके फ्रेंड्स, तो पनामा नहर जो है ये बहुत ही मेन क्वेश्चन इसका है, ध्यान देंगे हम। जो पनामा नहर है वो उत्तरी व दक्षिणी अमेरिका को जोड़ती है। ठीक है फ्रेंड्स, पनामा नहर उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका, उत्तरी अमेरिका ऊपर है, दक्षिण अमेरिका नीचे है, उन दोनों को जो जोड़ने वाली संधि है वो है पनामा नहर। हम याद रखेंगे इस बात को। अब बात करते हैं सुपीरियर झील। सुपीरियर झील उत्तरी अमेरिका में है जो कि विश्व की सबसे मीठे पानी की झील है। सुपीरियर झील विश्व की सबसे मीठे पानी की झील है। झील समझते हो ना, झील मतलब लेक। ठीक है फ्रेंड, तो संसार की सबसे बड़ी आईटी कंपनी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जो बनाती है हमारे फोन, कंप्यूटर, चिप्स वगैरह, ये कहाँ पर है? ये है उत्तरी अमेरिका के कैलिफोर्निया में, जहाँ पर है फेसबुक, ट्विटर, गूगल सभी के हेडक्वार्टर्स, और वहीं पर भी है माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिस जो बनाता है हमारे सारे कंप्यूटर। और इसके अलावा एप्पल कंपनी मिलेगी आपको सिलिकॉन वैली में, जो कि बनाते हैं बेहतरीन मोबाइल्स। तो सिलिकॉन वैली सबसे बड़ी आईटी कंपनी है पूरे विश्व की, जो कि है कैलिफोर्निया में। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट टॉपिक पर चलते हैं। विश्व का सबसे बड़ा अजायब घर वो कहां पर है? तो वो है American museum national of history. ध्यान रखेंगे, सबसे बड़ा अजायब घर है ये, नाम है इसका American museum national of history का। ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा उत्तरी अमेरिका खत्म होता है और अब हम चलते हैं दक्षिण अमेरिका की तरफ, जो कि है नीचे। समझ जाओ बात को। सो, इसके उपनाम क्या क्या हैं? इसे पक्षियों का महाद्वीप भी कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर प्रजातियां इतनी हैं कि पूरे विश्व में नहीं होंगी।
इसके बाद बात करते हैं सेकंड उपनाम की, वह कोलंबस का भारत, क्योंकि कोलंबस ढूँढने तो आया भारत को, लेकिन चला गया था इधर, इसलिए है इसको कोलंबस का भारत भी कहते हैं। तो इसके अलावा रिक्त धनी भूमि कहते हैं, क्योंकि यहाँ पर लोग बहुत कम रहते हैं, ज्यादातर भूमि खाली है, इसलिए इसे रिक्त धनी भूमि भी कहते हैं फ्रेंड्स। इसकी आकृति भी त्रिभुजाकार है, जिस प्रकार से उत्तरी अमेरिका की थी। तो सबसे बड़ा देश यहाँ पर क्या है? यहाँ पर ब्राजील है। ब्राजील को याद करो फुटबॉल से, फुटबॉल सबसे ज्यादा ब्राजील में खेली जाती है और ब्राजील में फुटबॉल को मानते हैं भगवान का खेल, जैसे इंडिया में मानते हैं क्रिकेट को। तो इसके बाद करते हैं ब्राजील के बारे में थोड़ा बहुत पढ़ लेते हैं, क्योंकि यहाँ का सबसे बढ़िया सबसे इंपॉर्टेंट देश ब्राजील ही है। ब्राजील को सांपों का देश भी कहते हैं, ध्यान रखना, क्योंकि यहाँ पर बहुत सांप पाए जाते हैं, हर टाइप के सांप पाए जाते हैं और सबसे जहरीला सांप भी ब्राजील में ही मिलता है फ्रेंड्स। तो इसके बाद बात करते हैं कहवा का बात करते हैं। कहवा एक तरह का पौधा होता है जिसका जो सबसे ज्यादा ब्राजील में ही मिलते हैं और इसलिए कहवा का अपराध भी कहते हैं। और इसके अलावा जो एक मेन बात है ब्राजील की वो ये है कि इसमें भूमध्य रेखा, भूमध्य रेखा हमें पता है जो पृथ्वी का दो भागों में बांटती है वो भूमध्य रेखा होती है, और मकर रेखा, मकर रेखा वो भी हमें पता है, मकर रेखा और भूमध्य रेखा दोनों ही ब्राजील से होकर जाती हैं। ये एक ही ऐसा देश है जिसमें से ये दोनों रेखाएँ भू और म, भूम मतलब भूमध्य रेखा और मकर रेखा दोनों रेखाएँ गुजरती हैं, उसे ब्राजील कहते हैं फ्रेंड, ध्यान रखें। सवाना घास के मैदान, यानी घास के मैदान जो कि ब्राजील में है उसे कंपोस कहते हैं। और इन्हीं मैदान को अगर हम वेनेजुएला ले जाएँगे, दूसरी कंट्री जो है उसे कहते हैं लनोस। ध्यान रखेंगे ब्राजील का विश्व में प्रथम स्थान है तीन चार चीजों में, तीन चार चीजों में वो नंबर वन है। उसका जो हम शॉर्ट ट्रिक की बात करें तो वो आता है चीनी का लोग, चीनी का लोग मतलब चीनी का, चीनी से क मतलब कॉफी कहवा, कहवा का पात्र हम उसे बोलते ही हैं तो कहवा और बेवरेजेस है, पेय पदार्थ है। ऐसे ही कॉफी भी एक पेय पदार्थ है, इन दोनों में भी वो नंबर वन है। उसके अलावा गन्ना, गन्ना मतलब शुगर केन, शुगर केन जिसका हम यूज करते हैं चीनी बनाने के लिए, शराब बनाने के लिए, उन सब में ब्राजील नंबर वन है, ध्यान रखेंगे हम। नेक्स्ट पेज पर चलते हैं फ्रेंड्स, थ्री पॉइंट्स और रह गए हैं बस और ये वीडियो फिनिश हो जाएगी, ज्यादा देर तक आपको बैठना नहीं है, बस याद ये रखें, सारे नोट्स नोट कर ले अपनी कॉपी पर, उन्हें पढ़ें और दो बार मेरी वीडियो देखें, इससे ज्यादा आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, नंबर अपने आप आ जाएँगे। तो बात करते हैं अगले पॉइंट की, जो है अर्जेंटीना के घास के मैदान को पंपास कहते हैं। सो अर्जेंटीना के घास के मैदान को हम क्या कहते हैं? पंपास कहते हैं। अब तक हम बहुत सारे घास के मैदान पढ़ चुके हैं, उसको रिवाइज कर लेना एक बार और उसे नोट कर लेना। उसमें से एक घास का मैदान आ भी सकता है डेफिनेटली, काफी बार पेपर में आया, इतनी बार आया है तो मैं काउंट करना भूल गया, 2001, 2, 3, 14, 17, कितनी बार आया है मुझे काउंट नहीं होता, तो मैंने आपको बता दिया है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, सभी घास के मैदान को लर्न कर लेना और इसकी शॉर्ट ट्रिक्स आपको जल्दी मिल जाएगी।
अब बात करते हैं अटाकामा मरुस्थल की, जो कि दक्षिण अमेरिका में है और ये संसार का सबसे सूखा मरुस्थल है। हम याद रखेंगे अटाकामा मरुस्थल संसार का सबसे सूखा मरुस्थल है। तो कौन सा है? दक्षिणी अमेरिका में। कहां पर है? दक्षिणी अमेरिका में, ब्राजील जहां पर है। ओके, तो बात करते हैं एंडीज पर्वत श्रेणी, जो कि संसार की सबसे लंबी श्रेणी है, वो है एंडीज पर्वत, जो कि है उत्तरी अमेरिका में। और इसके अलावा एक बात और जो इसकी पूछी जाती है वो है नवीन वलित पर्वत। पर्वत क्या होते हैं, पर्वत कौन कौन से हैं, वो मेरी पर्वत वाली वीडियोस में आप देख सकते हैं फ्रेंड्स। उसके अलावा एंडीज पर्वत श्रेणी कहाँ पर है? यह है दक्षिणी अमेरिका में। और इसी के साथ ये वीडियो होती है खत्म। इससे ज़्यादा आपको पढ़ने की जरूरत नहीं है। इससे पहले दो मैं वीडियो डाल चुका हूँ महाद्वीप वाली, आप वो देखिए, उसके नोट्स बनाइए और पढ़िए। टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, एंजॉय किए, साथ साथ पढ़िए और जल्दी आपकी नौकरी लग जाएगी। Thank you friends, bye bye, take care.